शॉर्ट कट हो चुका है।
हाँ।
वेल, uh, uh, मुझे माफ कीजिए, मैं अपने कैरेक्टर में कुछ ज्यादा ही डूब गई थी। ब बात यह है कि मुस्तफ़ा किसी और से मोहब्बत करता है।
किसी और से मोहब्बत करता है?
हाँ।
उस कमबख्त को मेरे साथ काम करते हुए दस साल हो चुके हैं, पर मैंने तो उसे किसी से इश्क लड़ाते कभी नहीं देखा है।
वेरी गुड, किस करो Demir.
आ जाओ भाइयों, आ जाओ, रास्ते का माल सस्ते में ले जाओ, महंगी शर्ट फ्री के भाव में ले जाओ। आ जाओ आ जाओ, जो चाहिए अपनी मर्जी से दाम में ले जाओ।
आइए आइए, यहाँ आइए, मेरे पास आइए।
मैं कला बेचने आया हूँ।
फायदा उठा लो, थोड़ी सी जेब खाली करो।
आओ आओ, मेरा आर्ट देखो। आओ बच्चों आओ।
अंकल ये क्या है, छोटी टॉयलेट सीट जैसा?
<laughs> नहीं नहीं, ये तो क्ले पॉट्स हैं, कुकिंग के काम आते हैं। आपने शायद पहले कभी नहीं देखे, लेकिन आपकी अम्मी जान इन्हें देखते ही पहचान जाएंगी।
ओके ठीक है, चलो खरीदते हैं, इसे फ्लावर पॉट बनाएंगे।
लेकिन ये फूल उगाने के लिए नहीं है बेटा, कुकिंग के लिए है। मैं ये आपको नहीं बेच सकता, माफ करना।
मत बेचिए, हम वैसे भी एहसान कर रहे थे। इस उम्र में ऐसा सामान बेचते हुए देखकर हमें तरस आ गया था आप पर।
अल्लाह अल्लाह, ये नई जनरेशन के बच्चे भी कमाल के हैं। इन दोनों को आर्ट के बारे में कुछ पता तो है नहीं, बस बकबक किए जा रही हैं। क्या बच्चे हैं आजकल के।
अरे भाई पुलिस आ गई।
अरे भागो,
सामान लपेटो। अरे जल्दी चलो, भागो, पुलिस आई।
पुलिस? आइए आइए, कैसे हैं आप सर? खुशामदीद, आइए। ये सब मैंने खुद अपने हाथों से बनाया है। बोलिए आपको क्या पैक करके दूं?
आप मजाक कर रहे हैं क्या?
नहीं बेटा, मैं सच कह रहा हूँ। ये सब मैंने खुद अपने हाथों से बनाया है। मेरे बगीचे की लकड़ी से बनी है। ये मिट्टी भी मेरे बगीचे की है जनाब। ये सारा सामान ऑर्गेनिक।
ये सब गाड़ी में डालो।
एक मिनट रुको बेटा, क्यों?
रास्ते पर सामान बेचना गैर कानूनी है, इसका टैक्स भरना पड़ेगा।
लेकिन हम तो पहले से ही जाने जाने इतने टैक्स भरते हैं। ये मिट्टी बगीचे की है, लकड़ी मेरे बगीचे की है, अब इन चीजों का भी टैक्स भरना होगा।
इससे भी तो कमाई होगी और उसका टैक्स।
लेकिन अभी तो मैंने एक भी चीज बेची नहीं है तो टैक्स।
अब आप बस भी कीजिए, किसे बेवकूफ बना रहे हैं आप?
रुको रुको रुको, ये मेरी कुर्सी है, मैं अपने घर से लेकर आया हूँ, या बैठने के लिए लाया था, ये सेल के लिए नहीं है। इसे तो छोड़ दो बेटा। अरे अरे क्या कर रहे हो? अरे अरे
अरे छोड़ो अंकल।
हाँ अल्लाह, ध्यान से बेटा, देखना कहीं ये टूट ना जाए। ये बड़ा ही कीमती आर्ट वर्क है।
काम बहुत ज्यादा है, पर पांच बजे मैं सेट से निकल जाऊंगा।
हेलो, कैसे हैं आप?
क्या आप दोनों ने अपनी स्क्रिप्ट याद कर ली?
आ,
जी सर, मैंने याद कर ली है।
Very good. मुझे वो एक्ट्रेस बहुत पसंद है जिन्हें स्क्रिप्ट याद करनी आती है। और तुम, क्या तुमने अपनी डायलॉग याद कर ली?
आ, पर सर मैंने तो स्क्रिप्ट अभी तक देखी भी नहीं है।
तो शूट कैसे करेंगे?
उसकी कोई जरूरत भी नहीं है। तुम्हारी पर्सनालिटी काफी अच्छी है, अगर तुम कैमरे के सामने एक बार नजर उठाकर देख लोगे तो कमाल होगा।
कैमरे में देखना है?
नहीं, कहीं दूर देखना है, लेकिन जब मैं इसमें थोड़ा म्यूजिक ऐड कर दूंगा तो इसे देखने में गजब का नशा आ जाएगा।
आ,
लेकिन फिर भी अगर तुम्हें अपने रोल के बारे में मुझसे कुछ पूछना है तो बिंदास मुझसे पूछ सकते हो।
नहीं सर, मैं भला आपसे अपने रोल के बारे में कैसे पूछ सकता हूँ? मैं सालों से यही तो देखता आ रहा हूँ।
जैसे कि खुद तो तुम पूरी तैयारी के साथ आए हो, यहाँ खड़े होकर मेरे काम पे उंगली उठा रहे हो। कहना क्या चाहते हो?
नहीं सर, मेरा मतलब ये नहीं था। मैं तो बस ये कह रहा था कि सालों से सीरियल सेम ही तो बनते आ रहे हैं, कुछ भी फर्क नहीं होता। चैनल बदलो तो भी कंटेंट वही होता है, सिर्फ नाम बदल दिए जाते हैं, एक्टर्स बदल दिए जाते हैं, पर कहानी वही की वही होती है। हम्म
आ, अच्छा सर, मिस्टर निहात कहाँ है? क्या वो सेट पर नहीं आ रहे?
वो इस वक्त अपनी वैन में बैठकर कंसंट्रेट कर रहा है। जब सेट पूरी तरह तैयार हो जाएगा वो भी आ जाएगा। चलो अब और वक्त बर्बाद नहीं करते, चलो सब लोग तैयार हो जाओ, चलो।
वैन? कैसी वैन? सुनिए, यहाँ आइए प्लीज।
क्या बात है मिस्टर डेमीर?
क्या आप भी जेरी के ग्रुप से ही हैं?
जी सर।
तो फिर मेरी वैन कहाँ पर है? निहत के पास वैन है तो मेरे पास क्यों नहीं है? मैं इस फिल्म का लीड एक्टर हूँ।
नहीं नहीं नहीं, इसकी बात का बुरा मत मानना।
हमें तो ऐसे कोई रिक्वायरमेंट नहीं मिली थी सर। मैं पूछ के फिर आपको आके बताती हूँ।
ठीक है।
हाँ पूछो, जाके पूछो। ये नाइंसाफी मैं अपने साथ नहीं होने दूंगा।
डेमिर, क्या कर रहे हो? अरे कौन सी वैन? भूल गए हम क्यों आए?
लीड एक्टर को कोई चीज चाहिए तो क्रू मेंबर का फर्ज है कि वो उसे ला कर दे, और इसीलिए तुम भी एक एक्टर होने का नाटक कर लो, वरना चोरी पकड़ी जाएगी।
मुझसे नहीं होगा। मुझे असिस्टेंट की तरह ट्रीट मत करो, मैं तुम्हारी मैनेजर हूँ।
मेरा ब्लड प्रेशर कम कर दिया। थोड़ी सी एक्टिंग करने को कह रहा हूँ। जो काम करने के लिए आए हैं उस पर ध्यान दो, बाकी सब छोड़ दो। और ये मैनेजर की रट लगाना बंद कर दो। तुम्हें इसकी आदत पड़ गई है क्या? बताओ मुझे।
मुझसे तुम्हारी असिस्टेंट की एक्टिंग नहीं की जाती तो ये नाटक कैसे करूंगी? मैं अभी जाकर मिस्टर बुरहान से बात करती हूँ।
अल्लाह अल्लाह, देखो वो आ ही रहे हैं, बात कर लो।
हाँ, अच्छा हुआ आप आ गए, मुझे बात करनी थी, कहीं कोई सुन ना ले।
क्या हो रहा है?
देखिए मैं एक्टिंग वाला काम नहीं कर सकती, कोई और काम है तो बताइए।
क्यों क्यों नहीं कर सकती?
क्योंकि ये काम मुझे शोभा नहीं देता। आप जानते हैं मैं इसकी मैनेजर हूँ, मैं ये एक्टिंग वाला काम कैसे करूँ?
अभी यहाँ मूवी के सेट पर आकर आप इस तरह मना नहीं कर सकती।
मैं नहीं करूँगी।
बुरहान भाई।
ओ निहात, आओ। यह है मेरे नए लीड एक्टर्स मिस्टर देमीर और miss Nil.
Hi, I am Nihat. Nihat
Neel.
Nihat Aslantas.
Neel कराए।
आपसे मिलकर खुशी हुई।
मुझे भी।
हेलो देमिर भाई,
कैसे हो मेरे भाई?
शॉट रेडी है क्या?
हाँ रेडी है।
हाँ?
अब कहीं ये मत कहना कि तुम पूरा का पूरा सामान बेच कर आए हो, मैं खड़ी खड़ी अल्लाह को प्यारी हो जाऊंगी।
बेच दिया मैंने, पूरा सामान बेच दिया। तुमने अपने शौहर को नालायक आदमी समझा था ना?
आ, आ, तो लाओ फिर पैसे दो। कहाँ है
वो पैसे? तो आ, मुझे डर था कि पैसे खो ना जाए, इसलिए बैंक में डिपॉजिट करवा दिया।
कहाँ है? हाँ, तुमने इतने भी क्या पैसे कमा लिए कि बैंक में डिपॉजिट करने की नौबत आ गई?
अरे देखा नहीं, मैंने एक ही दिन में पूरा सामान बेच दिया। मेरा बिजनेस अच्छा चल रहा है।
ठीक है फिर अंदर आ जाओ। आओ आओ। हाँ। आ, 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 आ।
अब हम शूट शुरू करेंगे।
थोड़ी चिन ऊपर कीजिए, थोड़ी सी ऊपर।
एक्शन।
इस मॉडल को किसने सिलेक्ट किया है?
मैंने सिलेक्ट किया है, तुम्हें पसंद नहीं आई?
लेकिन ये मॉडल तो बहुत ही फेमस है, हर न्यूज़ चैनल की सुर्खियों में है, हमारे ब्रांड के लिए परफेक्ट है।
हमारे ब्रांड को सुर्खियों में रहने के लिए किसी भी मॉडल की जरूरत नहीं है।
तुम चिल्ला क्यों रहे हो?
हाँ?
नहीं नहीं नील, ऑफिस कैरेक्टर से बाहर मत जाइए आप। याद रखिए आप रेड हैं, जो प्यार का कलर है, मोहब्बत का रंग है। रिहर्सल कंटिन्यू कीजिए, ऐसे ट्राई कीजिए। चलिए कोशिश कीजिए।
लेकिन इसके कैरेक्टर को भी चिल्लाना सूट नहीं करता है, क्योंकि हकीकत में ये भी इसको पसंद करता है, ये अलग बात है। ये मानता नहीं। मिस्टर Demir को अपने रोल के बारे में कुछ नहीं पता, डायलॉग्स भी नहीं।
सर डायरेक्टर आप हैं तो ये डायरेक्शन क्यों दे रही है?
देखो गाइस, समझो, अगर आप दोनों हर सीन में ऐसी झगड़ा करते रहेंगे तो शूट कैसे कर पाएंगे? रिहर्सल कीजिए, प्लीज कंसंट्रेट कीजिए, काम पर फोकस कीजिए, रिहर्सल कीजिए।
ठीक है, मुझे माफ कर दीजिए, मैं समझ गई। फिर से अपना डायलॉग बोलो।
जरा डायलॉग दिखाओ। हमारे ब्रांड को सुर्खियों में रहने के लिए किसी मॉडल की जरूरत नहीं है, समझी?
आपने सही कहा मिस्टर कान, मुझे माफ कर दीजिए।
ये लड़की तो ब्लॉन्ड है। हाँ यार, ब्लॉन्ड है। इसके बाल हमारे ब्रांड के कलर्स को फीका कर रहे हैं।
मिस्टर, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। वाह।
अब हमें इस मॉडल की जगह कोई और मॉडल ढूंढनी पड़ेगी। इसी इसी नील, अपने डायलॉग बोलो।
लेकिन मैं इतने बड़े जंगल में अब दूसरी मॉडल कहाँ से लेकर आऊं?
गाइस, आप दोनों मिस इसी से एक दो कदम आगे जाइए और मिस इसी आप दोनों से एक दो कदम पीछे रहेंगी और आप वहीं से एक दूसरे से बात कीजिए, ठीक है?
सुनो, मैं सोच रहा था अगर तुम कहो तो एस को ट्राई करके देखें।
नहीं, मुझे लाइन्स याद है।
हाँ, ये ब्रूनेट भी है। इस मॉडल से हम ऑलरेडी बहुत परेशान हैं, लेकिन अब हमारे पास एक मॉडल और ऑप्शन में है। अगर आप कहें तो मैं।
अब क्या कर सकते हैं, कोई रास्ता ही नहीं बचा।
ठीक है, इसे ही कन्विंस करते हैं।
वेल डन गाइस, बहुत बढ़िया था। अब हम सीन का फाइनल टेक करेंगे। आप लोग तैयार हैं? ठीक है, अब हम शूटिंग स्टार्ट करेंगे। चलो सब लोग अपने अपने काम पर लग जाओ।
मेरा लुक ही काफी है।
सही कहा।
और उस पर आप म्यूजिक भी ऐड करने वाले हैं, है ना?
बिल्कुल सही।
ग्रेट, ये मेरी लुक पर म्यूजिक भी ऐड करेंगे।
करना ही पड़ेगा।
ये तो बड़ा सही बंदा है यार, कहां से ढूंढ कर लाए उसे?
अगर ज्यादा गर्म है तो ठंडी करके ले आऊं?
नहीं नहीं, बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया।
हाय सालिम अल्लाह, पहली बार कोई कमाई वाला काम किया है। आज से तुम जो चाहो कर सकते हो, इस पूरे गार्डन को मिट्टी से भर सकते हो। अल्लाह कसम मैं चुप रहूंगी, कुछ नहीं कहूंगी।
बस अपने शौहर पर भरोसा रखो बेगम। मेरे ख्याल से मुझे मेरी जिंदगी का असली मकसद मिल गया है। अब मैं मिट्टी से बर्तन बनाया करूंगा और बाजार में बेचूंगा।
हाय शुक्र है अल्लाह, शुक्र है शुक्र है। मुझे कोई एतराज नहीं, लेकिन तुम मुझे सी साइड पर फिश खिलाया करोगे।
तुम्हें फिश खाने जाना है, घर पर पिज्जा नहीं खा सकती?
हाय अल्लाह, कुछ ख्वाब मैं अधूरे ही लेकर मरूंगी, मछली की जगह पिज्जा खाती रहूंगी। हद करते हो सालिम।
ये कितनी खूबसूरत लग रही है ना?
हाँ हाँ, खूबसूरत लग रही है।
सुनिए मिस, एक पिक्चर इस एंगल से प्लीज। हाँ बिल्कुल, बड़े टाइम के बाद इतनी परफेक्ट मॉडल मिली है।
आप सच कह रहे हैं?
नील प्लीज अपने कैरेक्टर से बाहर मत जाइए। कैन, तुम लगातार उसी की तरफ देखते रहो। उसे देखो प्यार से, जज्बातों से, और थोड़ी सी जलन भी झलकनी चाहिए। देखते रहो उसे, देखते रहो, देखते रहो।
और कितनी देर तक ऐसे ही देखता रहूं?
भाई घबरा मत, मैं इसमें म्यूजिक ऐड करने वाला हूँ, तू बस देखता ही जा। बहुत बढ़िया, तुम उसके बॉस हो, तुम्हें उस लड़की से प्यार है, बहुत ज्यादा प्यार है, लेकिन तुम उससे इजहार नहीं कर पाते हो, कह नहीं पाते हो, बस ऐसे ही देखते रहो। तुम शूटिंग के बाद उसे डिनर पर ले जाने की सोच रहे हो और उसके बाद तुम उसे अपने घर ले जाने की सोच रहे हो। उसे अपने घर ले जाने के बारे में सोचकर वो वाला लुक दो, हाँ वही एक्सप्रेशंस दो, देते रहो देते रहो। अ, भाई अरे यार तू यहाँ क्या कर रहा है, जा अपनी जगह पर जाकर क्लिक करना। हाँ तो हम कहाँ थे?
ख्वाब देख रहा था।
अब धीरे धीरे लड़की की तरफ आगे बढ़ना शुरू करो। शाबाश शाबाश, ऐसे तुम ऐसे उठोगी जैसे कोई हुस्न की परी शर्मा कर उठ रही हो। हाँ कैन, तुम चलना शुरू करो। वेरी गुड, ग्रेट ग्रेट, चलते रहो। और नजदीक, और नजदीक। अब अब तुम उसे धीरे से उठा लो। बहुत ही बढ़िया, मुझे शॉट मिल गया।
शॉट मिल गया मुझे, बहुत ही प्यारा सीन था। अच्छा सुनो, ये फाइनल शॉट है, हम इसी सीन को यूज करेंगे, ठीक है? समझ गई?
हाँ।
बहुत ही लाजवाब सीन था, और म्यूजिक डायरेक्टर से बोल देना कि इसमें म्यूजिक ऐड करना ना भूले, समझ गई ना? ठीक है?
हाँ ठीक है।
Very good. Hello madam, shortcut हो गया, शॉर्टकट हो चुका है।
हाँ।
वेल uh, uh, मुझे माफ कीजिए, मैं अपने कैरेक्टर में कुछ ज़्यादा ही डूब गई थी। ये मेरा रोज़ का काम नहीं है ना।
मैं तो एक मेथड एक्टर हूँ सर। जब भी लगता है कैरेक्टर में डूब रहा हूँ तो मैं बाहर निकल आता हूँ।
कितनी देर हो गई ऑफिस में, अब तक कोई नहीं आया। मैं यहाँ बैठे बैठे बोर हो गई हूँ।
अल्लाह जाने अब मेरा बेटा कौन से नए गुल खिलाने के लिए निकला है। वैसे नील भी इतनी देर से ऑफिस क्यों नहीं आई?
अभी तक कोई आया या नहीं?
जी हम भी इंतजार कर रहे हैं, लेकिन ऑफिस में अब तक कोई नहीं आया है।
हम्म आह, मुस्तफ़ा और फादिम कमरे में दाखिल हुए हैं।
हाँ
मोजेस, तुमने मुस्तफ़ा को ऑफिस भेजा है?
हाँ? नहीं हकी, मैंने नहीं भेजा है।
अल्लाह करे सब ठीक ही हो।
तो कैसे हो तुम?
मैं अच्छा हूँ, तुम कैसी हो?
ऊपर वाले का शुक्र है, तुम्हारी वजह से मैं भी पहले से बेहतर हूँ।
अच्छा, अब आप कौन सा कैमरा टूटा था?
हाँ, हमारे उस बेवकूफ नेको ने फाइल ढूंढते वक्त काफी सारा सामान तोड़ दिया। मेरे ख्याल से एक दो कैमरे भी टूट गए हैं। देख लो टूटे हैं या नहीं। हाँ, यही वाला, मेरे ख्याल से एक ही टूटा होगा। <laughs>
ठीक है, आप फातिमा,
तुम्हें पकड़ रही हूँ
लेकिन क्यों?
ताकि तुम गिर ना जाओ, इसीलिए।
तो ठीक है।
आ, हकी, ये वहां पर क्या कर रहे हैं? फातिमा मुस्तफा की टांगों को गले से क्यों लगा रही है, बताओ?
ये सब देखकर मैं बहुत हैरान हो गया हूँ बेगम।
ओ <laughs>
<laughs> तुम फादिम के जज्बातों को समझ नहीं पा रही हो।
आ, आ,
अगर ये दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं तो चलो फिर इनकी जोड़ी बना देते हैं, हमें दुआएं मिलेंगी।
नहीं, ऐसा मत करना।
क्यों ऐसा ना करे बोलो? उनकी उम्र भी तो शादी की उम्र से बड़ी हो चुकी है ना।
हाँ वो तो है।
ब, बात यह है कि मुस्तफ़ा किसी और से मोहब्बत करता है।
किसी और से मोहब्बत करता है?
हाँ।
उस कमबख्त को मेरे साथ काम करते हुए दस साल हो चुके हैं, पर मैंने तो उसे किसी से इश्क लड़ाते कभी नहीं देखा है। कौन है वो लड़की, जानती हो उसे?
नहीं, आप नहीं जानते हैं, लेकिन एक दिन वो बहुत परेशान था तो उसने अपना दिल मेरे साथ हल्का किया था, लेकिन मैं उस लड़की के बारे में नहीं जानती।
मिस्टर हकी, मेरे ख्याल से कहीं वो लड़की अपनी फातिमा तो नहीं है ना?
हम्म हम्म हो भी सकता है।
हाँ।
मेरी तरफ देखो, तुम तो आज बड़े हैंडसम लग रहे हो।
हम्म, मैं तो बचपन से ही हैंडसम हूँ, मेरी टीचर्स बताया करती थी।
क्या?
मैं पैदा ही हैंडसम हुआ था।
अच्छा, लेकिन मुझे तो तुम आज ही हैंडसम लगे। या शायद वो मेरा वहम था। काश तुम हमेशा कैन के कैरेक्टर में ही रहो। कैन जब मुझे देखता है तो अच्छा लगता है, लेकिन Demir बनकर तुम किसी जंगली खूंखार जानवर जैसे लगते हो।
ऐसा है? वैसे इस जानवर को बड़े प्यार से देख रही थी।
मैं कैन को देख रही थी, Demir को नहीं।
हम्म, अच्छा, कैन बन जाऊंगा तो फिर से ऐसे ही देखोगी?
जरूर देखूंगी।
हम्म, सच में देखोगी?
कैमरा तो ठीक लग रहा है, कोई खराबी नहीं है। ओ, ओ, अब संभालो।
ओह, मुस्तफा ध्यान से, ध्यान से मुस्तफा, ध्यान से।
अ, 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 अ,
मुस्तफा, ये तुमने क्या किया मुस्तफा?
मैंने तो कुछ भी नहीं किया, तुम तो पकड़े हुए थी ना।
मुझे तो कुछ पता ही नहीं चला, मेरा ध्यान पता नहीं कहाँ था और हम दोनों गिर गए। तुम ठीक तो हो ना जानू?
मैं तो ठीक हूँ, पर फातिमा तुम मेरे ऊपर से उठ जाओगे प्लीज?
क्या सच में मैं उठ जाऊं?
हाँ।
ठीक है, आ जाओ, उठ जाओ मेरी जान, उठो।
काश मिस्टर हक्की ने ये सब ना देखा हो, वरना वो क्या सोचेंगे।
हम दोनों फिसल कर एक दूसरे की बाहों में गिर गए, इसमें कौन सी बड़ी बात है? और वैसे भी जब नील और Demir यहाँ नहीं होते तो मिस्टर हकी का कंप्यूटर बंद ही रहता है। तुम ठीक हो ना? तुम्हारा वजन पहले से कम हो गया है।
हाँ ठीक है, अब मुझे जाना होगा। सारे के सारे कैमरास ठीक हैं, चलो फिर मिलते हैं।
वक्त पर खाना खाना जानू, और मुझे ज्यादा मिस मत करना।
ये मुस्तफा को जानू क्यों कह रही है?
<laughs> हमारी फातिमा बिना।
आपको नहीं लगता आपकी फातिमा हद से कुछ ज्यादा ही बढ़ रही है?
बात तो आइटन की सही है हक्की।
वो तो मुझे भी दिख रहा है, लेकिन फातिम कितनी बेखौफ थी, उसे लग रहा था कैमरा सच में टूट गया। कितनी मासूम है हमारी फातिम। हाँ
सुनिए, उसे अपने दायरे में रहना चाहिए।
ठीक है, मैं समझा दूंगा।
आज ही बात करिएगा, पता तो चले कि ये दोनों आखिर चाहते क्या है।
हाँ हाँ मैं कर लूंगा। तुम सही कह रही हो, मेरे दफ्तर में ऐसी बेहुदा हरकतों को बर्दाश्त नहीं करूंगा मैं।
हम्म,
ये आपने बिल्कुल सही कहा मिस्टर हक्की।
हाँ और नहीं तो क्या, अगर उन्हें ये सब करना ही था तो पहले शादी कर लें, उसके बाद करें।
क्या?
और नहीं तो क्या, वो दोनों अभी कुंवारे हैं और उम्र के हिसाब से उनकी जोड़ी फिट बैठती है, तो अभी से ये चिपका चिपकी करने की क्या जरूरत है। इन दोनों की शादी करवा देते हैं, फिर जैसा इनका मन करे वो करें। मेरा दफ्तर कोई आशिकों का अड्डा है? अल्लाह अल्लाह, हर कोई मेरे दफ्तर में आके इश्क लड़ाता है।
बिल्कुल सही कहा।
बहुत हो गया,
बस अब आप इन दोनों की शादी करवा दीजिएगा।
मेरी सा, सांस अटक गई।
अब तुम्हें क्या हो गया? पानी पियो।
हाँ ये ठीक है, मैं एक मिनट अभी आता हूँ। क्या हुआ मेरी पार्टनर? क्या हुआ एक्ट्रेस?
मेरी बात सुनो, जिसके साथ तुम खड़े थे वो माहिर है, डायरेक्टर ऑफ सिनेमेटोग्राफी।
हम्म
मेरे ख्याल से वही है जिसका सर्पिल ने जिक्र किया था।
हाँ, पर वो तो बड़ा अच्छा लड़का है। जब तुम्हारा मेकअप हो रहा था तब उसे बात भी की थी।
उसकी तरफ देखो, दिखने में ही चोर लगता है, लंबी सी दाढ़ी, अजीब सा स्टाइल।
अब चोरी डकैती का दाढ़ी से क्या लेना देना, बेचारा अपना काम ही तो कर रहा है।
तुम्हें ऐसा लगता है?
हाँ
फिर भी उस पर नजर रखना, वो मुझे ठीक नहीं लगता। मैं सिसिल को उसके बारे में पता लगाने को कहती हूँ, देखते हैं अगर उसके हाथ कोई खबर लगती है। वो बहुत काबिल है।
हाँ कह दो।
हाँ बोलो।
सुनो सिसिल, मैं तुम्हें कुछ बताने वाली हूँ। तुम डायरेक्टर ऑफ सिनेमेटोग्राफी माहिर दुरुसुल, दुरुसेल ही था ना? माहिर दुरुसेल, इसके बारे में सर्च करो, इन्फॉर्मेशन निकालो।
ठीक है, पर क्या तुम्हें उस पर शक है?
अभी तक नहीं, लेकिन ये बहुत ही पावरफुल कैंडिडेट है। कुछ पता चले तो फौरन मुझे बताना, ठीक है?
Okay bye.
<clears throat> मेरी सीट को बचा कर रखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया की क्या बात है सर, ये तो मेरा फर्ज था।
यहाँ जाओ।
सबको अपनी पोजीशन से कुछ ज्यादा ही प्यार हो गया है।
अब मेरी बात तुम दोनों गौर से सुनो। मैंने इस स्क्रिप्ट में कुछ चेंजेस किए हैं। मैंने अभी जो सीन शूट किया था उसका क्लाइमैक्स थोड़ा सा चेंज कर दिया। हम वो सीन दोबारा शूट करेंगे, ठीक है ना?
हम्म
Very good work.
शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया।
ऐसे ही काम करती रहो, ऐसे ही काम करती रहो।
शुक्रिया सर, शुक्रिया। क्लास के मॉनिटर सर सर करते हैं वैसे बोल रही हो।
तुम उनसे जलो मत, उन्हें मेरा टैलेंट दिखता है।
ओ अच्छा।
निको, हम वो घड़ी कैसे ढूंढेंगे?
ऐसे ढूंढेंगे। आज रात को जिस आदमी का नाम नील ने बताया हम उसके घर जाकर तलाशी लेंगे।
मैं भी साथ चलूंगी।
नहीं, मैं दिमिर के साथ जाऊंगा, इसमें खतरा है।
अरे लेकिन ऐसा क्यों?
वजह मैं तुम्हें बताता हूं, लेकिन तुम्हारे कान में बताऊंगा, क्योंकि ये टॉप सीक्रेट बात है, कोई सुनना नहीं, इसलिए तुम्हारे कानों में बतानी पड़ेगी।
अच्छा
क्योंकि मेरे अंदर का पॉजेसिव इंसान कहता है, अगर मेरे तीन साल के भाई ने तुम्हारी तरफ देखा तो मैं जलकर खाक हो जाऊंगा, जो मैं होना नहीं चाहता।
समझ गई।
मुझे तुम्हारी फिक्र है, अल्लाह की कसम। मुझे कुछ कहना है, पास आओ ना, प्लीज पास आओ, आ जाओ।
निको क्या कर रहे हो? अरे रुको, लेकिन जिस डी ओ पी का नाम नील ने बताया उसके साथ गड़बड़ तो है। वो दो बार कोर्ट केस में फंस चुका है। मतलब हमारी तहकीकात सही दिशा में जा रही है।
हुर्रे, मैं इस खबर से बहुत खुश हूँ।
हुर्रे!
मैं तुम्हें स्पाइडरमैन की तरह किस करना चाहता हूँ।
हाँ स्पाइडरमैन, अपना मास्क उतार लो।
थोड़ा पास आओ ना, मैं अपना मास्क उतार लेता हूँ।
देखो, मैंने कहा था ना ऑफिस में इस तरह की हरकतें नहीं चलेंगी। अलग हो जाओ।
कहा तो ऑफिस में नहीं।
मैंने कहा ना अलग हो जाओ। चलो यहाँ आओ।
अरे
और तुम उस तरफ जाओ। हद हो गई है।
एक्सीलेंट। हम वो वाला फाइनल शूट फिर से फाइनली शूट करेंगे। आप दोनों को फिर से एक दूसरे को उसी कशिश के साथ देखना है, समझ गए? मैं आप दोनों को बताता रहूंगा और आप बस एक दूसरे को देखते ही रहना। अब शुरू करें? अब तैयार हैं? Good luck. सब लोग तैयार हैं? काउंट।
चार, तीन, दो, एक।
Demir, Demir
Sir मैं कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड हो गया था। फिर मैं लुक से स्टार्ट कर रहा हूँ।
ठीक है, हाँ हाँ
मैं अपने कैरेक्टर में जा चुकी हूँ।
ओके ओके, चलो चलो चलो, अब शूटिंग शुरू करते हैं।
Yes sir.
Very good very good. Neel की तरफ ऐसे ही बढ़ते रहो। नील, यही इमोशनल लुक रखना। बहुत ही बढ़िया। नील, अपनी हिरनी जैसी आंखों से उस पर जाल फेंको। वेरी गुड, किस करो देमिर। और टाइट क्लोज लो, और टाइट करो। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया शॉट था, बहुत ही उम्दा, बहुत ही उम्दा शॉट था। मुझे शॉट चेक करवाओ। बहुत ही उम्दा शॉट था, बहुत ही उम्दा शॉट था डेमिर। रिवाइंड करो, रिवाइंड करो।
मेरी गलती नहीं है, थप्पड़ मत मार देना।
तुम किस थप्पड़ की बात कर रहे हो? देमिर, मेरा ब्लड प्रेशर लो हो रहा है, मुझे लगता है मैं बेहोश ना हो जाऊं।
हाँ
तुम एक्टिंग भी तो कर सकते थे ना?
हाँ
अरे नहीं, सॉरी सर, कनेक्शन ही नहीं था।
पहले चेक करना था ना। गाइस एक्सक्यूज मी, हमें ये सीन फिर से शूट करना पड़ेगा। मैं माफी चाहता हूँ, टेक्निकल प्रॉब्लम थी।
नहीं सर।
चलो भाई चलो, जल्दी से प्रॉब्लम को फिक्स करो।
ठीक है माहिर भाई, इस बार कनेक्शन अच्छी तरह से चेक कर लेना।
ठीक है सर, आप टेंशन मत लीजिए।
ठीक है, अब हम कर भी क्या सकते हैं? रोल की डिमांड है, किस तो करना पड़ेगा। हमारी रोजी रोटी का सवाल है, है ना?
हाँ हाँ, रोजी रोटी का सवाल है।
चलो तुम तैयार हो? काउंट दो।
Three two.
tere bin aashiqui, मंजिल तू मेरी और मैं हूँ रास्ता, कब से हूँ मैं लापता, कर दूँ क्या बयां इस दिल की दास्तां, जिसमें तुम लिखी हो हाँ। tere bin aashiqui, tere bin aashiqui.